स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज के लेक्चर में क्लोज नंबर एक सौ बासठ से लेकर एक सौ सत्तानवे तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी को आज की वीडियो में कवर करेंगे। तो इन आपके क्लोजेस में जो तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर होते हैं वो है रजिस्ट्रेशन पंजीकरण वाला, दूसरा आपके पास इंश्योरेंस बीमा वाला, और तीसरा आपके पास जो टॉपिक कवर होता है उसका नाम है V P system, value payable system. तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में भी ये आपके आते हैं और पीओ गाइड वन में भी आते हैं, तो दोनों जगह ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बनते भी हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इनको अच्छे से कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए ऑप्शंस मैं बोलूँगा तो आप अपने आंसर यहाँ से खुद देने की कोशिश करेंगे। दूसरा, किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगेगा या आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में आप उस चीज़ के बारे में ज़रूर पूछेंगे और ज़रूर बताएंगे। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। Compensation for a registered article is legal liability of sender. पंजीकृत लेख के लिए जो मुआवजा दिया जाता है वो प्रेषक का कानूनी दायित्व है, उसका कानूनी हक बनता है। Compensation for a registered article is an act of grace. पंजीकृत लेख के लिए जो मुआवजा दिया जाता है वो एक्ट ऑफ ग्रेस है, अनुग्रह के रूप में दिया जाता है। Only first is correct, only second is correct, both first second both first and second are correct, both first and second are incorrect. तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, ओनली सेकंड is correct. कोई भी आप रजिस्टर्ड आर्टिकल, कोई भी पंजीकृत लेख भेजते हैं, अगर वो गुम हो जाता है तो गुम हो जाने के बाद आपको जो कंपनसेशन दी जाती है, मुआवजा दिया जाता है, वो as an act of grace दिया जाता है, आपको अनुग्रह के रूप में दिया जाता है, ना कि आपका वो कानूनी हक बनता है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, post office is responsible for loss of a registered article. पंजीकृत वस्तु के नुकसान के लिए डाकघर जिम्मेदार होता है, ट्रू या फॉल्स? तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, फॉल्स है। कोई भी आप रजिस्टर्ड आर्टिकल भेजते हैं अगर वो गुम हो जाता है तो उस चीज़ के बारे में डाकघर की कोई भी जिम्मेदारी नहीं बनती है। अगला क्वेश्चन आपके पास, to obtain an attested copy of receipt sender must apply within months. रसीद की सत्यापित प्रति प्राप्त करने के लिए प्रेषक को कितने महीनों के अंदर आवेदन करना होगा? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये अटेस्टेड कॉपी ऑफ रिसिप्ट क्या हो जाएगी? तो जब भी कोई रजिस्टर्ड आर्टिकल भेजा जाता है, कोई भी पंजीकृत लेख भेजा जाता है, तो उसके वितरण के समय प्राप्तकर्ता से एक रसीद के ऊपर हस्ताक्षर लिए जाते हैं। अब जो प्रेषक है उस लेख को भेजने वाला है, अगर वो चाहता है कि जो प्राप्तकर्ता ने उस लेख के वितरण के समय रसीद के ऊपर हस्ताक्षर किए हैं, मुझे उसकी अटेस्टेड कॉपी चाहिए, सत्यापित प्रति चाहिए, तो उसको कितने समय के भीतर उस चीज़ के लिए आवेदन करना होगा? तीन महीने, छः महीने, नौ महीने या फिर बारह महीने। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा बी, छः महीने के भीतर उसको इस चीज़ के लिए अप्लाई करना होगा। और ये छः महीने कब से गिने जाएंगे ये हमारे पास आगे आएगा क्वेश्चन। आगे चलते हैं। क्वेश्चन आपके पास, what is the fees for special Acknowledgement of delivery for insured article, बीमित लेखों के लिए डिलीवरी की विशेष पावती के लिए फीस क्या है? यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट की बात की गई है, पावती की बात की गई है। कोई भी इंश्योर्ड आर्टिकल भेजा जाता है तो उसके लिए जो एक्नॉलेजमेंट फीस होती है वो कितनी ली जाती है? पाँच रुपये, seventeen rupees, twenty two point five zero rupees या फिर नो फीस। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा डी, कोई भी शुल्क यहाँ पे नहीं लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपके पास, no compensation for insured article if sender not give intimation of loss within, बीमित वस्तु के लिए कोई मुआवजा नहीं दिया जाएगा यदि प्रेषक कितने समय के भीतर नुकसान की सूचना नहीं देता है? A one month, two month, three months या फिर सिक्स मंथ्स। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? थ्री मंथ्स आ जाएगा। तीन महीने के भीतर अगर तीन महीने के भीतर अगर सेंडर या प्रेषक किसी भी इंश्योर्ड आर्टिकल के बारे में सूचना नहीं देता, उसके गुम होने के बारे में नहीं बताता है, तो उसे बाद में कोई भी कंपनसेशन नहीं दी जाएगी। तो सी ऑप्शन जो है सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, acknowledgement for insured article is free of charge. अभी ऊपर क्वेश्चन आया, बीमित वस्तु के लिए एक्नॉलेजमेंट जो होती है वो निःशुल्क रहती है। तो ऑप्शन है आपके पास ट्रू या फॉल्स। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ट्रू आ जाएगा, बिल्कुल सही बात है। एक्नॉलेजमेंट जो होती है बीमित लेख के लिए निःशुल्क होती है, कोई चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, no compensation will be payable if registered article contains, यदि पंजीकृत लेख में क्या शामिल है तो किसी भी मुआवजे का भुगतान जो है वो नहीं किया जाएगा। ऑप्शन है आपके पास liquid, perishable article, fragile article या फिर ऑल ऑफ the above. तो आपने किसी भी आर्टिकल के अंदर कोई भी तरल पदार्थ भेजा है, कोई भी लिक्विड आइटम भेजी है, कोई भी ऐसा सामान भेजा है जो नष्ट हो सकने वाला हो, मतलब वो नष्ट हो सकता है, आपने ऐसा सामान उसमें अंदर भेजा है, या कोई भी ऐसी नाजुक वस्तु भेजी है जो टूट सकती है, तो ऐसी कोई भी वस्तु भेजने के समय आपको रजिस्टर्ड आर्टिकल के बारे में कोई भी कंपनसेशन नहीं दी जाती है, कोई भी मुआवजा नहीं दिया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following postal articles are compulsorily insured, निम्नलिखित में से कौन सा डाक लेख अनिवार्य रूप से पंजीकृत किया जाना चाहिए? पार्सल अबव फोर के जी, चार किलोग्राम से ऊपर का कोई भी parcel, insured article, V P article या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। कोई भी पार्सल जिसका वजन चार किलोग्राम से अधिक होगा, पिछली वीडियो में भी इस चीज़ के बारे में किया था कि फोर के जी से ऊपर का कोई भी पार्सल होगा आपको उसकी रजिस्ट्रेशन, उसका पंजीकरण करवाना पड़ेगा। कोई भी इंश्योर्ड आर्टिकल आप बीमित लेख भेजते हैं तो इंश्योरेंस करने से पहले उसकी क्या करनी पड़ती है? रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है। वी पी आर्टिकल के साथ सेम कंडीशन रहती है, आपने इसको एज ए वी पी article भेजना है तो उसके लिए भी आपको क्या करनी पड़ेगी? पहले रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। तो सही आंसर आपके पास आ जाएगा डी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the postal articles can be registered, डाक लेखों में से कौन सा पंजीकृत किया जा सकता है? ऑप्शन है आपके पास letter, letter card, post card या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। इन सभी की रजिस्ट्रेशन या इन सभी का पंजीकरण किया जा सकता है।
अगला क्वेश्चन आपके पास, application for compensation for a registered article in case loss of contents और डैमेज मेड विद इन। पंजीकृत लेख की सामग्री के नुकसान होने के लिए मुआवजे का आवेदन कितने समय के भीतर दिया जाना चाहिए? Three months from the date of posting, one month from the date of delivery, one month from the date of posting या फिर three months from the date of delivery. अब यहाँ पे आपके पास दो तरह से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक तो अगर आपसे पूछा जाए आर्टिकल के लॉस होने के बारे में, ठीक है, आर्टिकल के गुम होने के बारे में, तब यहाँ पे कंपनसेशन के लिए जो एप्लीकेशन या आवेदन दिया जाएगा वो कितना समय आपको दिया जाएगा? तीन महीने दिए जाएंगे। और कब से दिए जाएंगे? From the date of posting. तो पोस्टिंग की तारीख से तीन महीने के भीतर आप उस कंडीशन में उसके लिए आवेदन करेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन में इस तरह से पूछा गया कि जो सामग्री है उसके नुकसान के लिए, उसके डैमेज के लिए या सामग्री के लॉस के लिए कंपनसेशन में आप आवेदन कर रहे हैं तो कितने समय के भीतर किया जाना चाहिए, तो क्या आ जाएगा उसका आंसर? डेट ऑफ डिलीवरी से एक महीने के भीतर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? One month from the date of delivery. तो यहाँ पे टेंथ की कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी आपके पास? बी ऑप्शन जो है सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, if addressee of a registered article refuses to sign the acknowledgement then article not delivered to him. यदि पंजीकृत वस्तु का प्राप्तकर्ता पावती पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर देता है तो लेख उसे सुपुर्द नहीं किया जाएगा, उसे वितरित नहीं किया जाएगा। ऑप्शन है येस या फिर नो। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, नो। अब देखो यहाँ पे कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल है उसके साथ ऑप्शनल होती है, वैकल्पिक होती है कि आप एक्नॉलेजमेंट लगाकर भेजना चाहते हैं या नहीं भेजना चाहते हैं। अगर प्राप्तकर्ता रिसिप्ट के ऊपर हस्ताक्षर करने से मना करता है तब उसको रजिस्टर्ड आर्टिकल का वितरण जो है वो नहीं करना है, लेकिन उसके साथ लगी एक्नॉलेजमेंट जो है रजिस्टर्ड आर्टिकल के साथ उसके ऊपर जब वो हस्ताक्षर करने से मना करेगा तो उस एक्नॉलेजमेंट के ऊपर क्या किया जाएगा, जो भी रिफ्यूजल का रिमार्क रहेगा वो लिखा जाएगा, लेकिन लेख का वितरण जो है प्राप्तकर्ता को कर दिया जाएगा। बी ऑप्शन सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, what is the minimum number of registered articles must be posted for booking registered articles in bulk. थोक में पंजीकृत लेखों की बुकिंग के लिए पंजीकृत लेखों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन है आपके पास five registered articles daily, twenty registered articles daily, ten registered articles daily या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? टेन रजिस्टर्ड आर्टिकल्स डेली, प्रतिदिन दस पंजीकृत लेख होने चाहिए, कम से कम एटलीस्ट इतने होने चाहिए, तब जाकर आपको ये वाली सुविधा जो है वो दी जाती है। एक्स्ट्रा इसके लिए कोई चार्जेस भी नहीं लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, acknowledgement for V P article is free of charge charge. B P लेख के लिए वैल्यू पेबल जो आर्टिकल्स होते हैं या मूल्य लेख होते हैं उनके लिए पावती निःशुल्क होती है, ट्रू या फॉल्स? तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? फॉल्स आ जाएगा। थर्टीन की बी ऑप्शन जो है सही आ जाएगी। आपका एक ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट हो जाएगा, दूसरा इंश्योर्ड आर्टिकल, इन दोनों के लिए एक्नॉलेजमेंट की कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं, लेकिन बाकी सबके लिए लिए जाएंगे। सी ऑप्शन आपके पास आ जाएगी बी।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following postal articles must be insured at actual value of contents. निम्नलिखित में से किन डाक लेखों का उनकी सामग्री के वास्तविक मूल्य के लिए बीमा किया जाना चाहिए? गोल्ड, बुलियन, करेंसी नोट्स या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। गोल्ड है, गोल्ड कॉइन है, बुलियंस है, गवर्नमेंट करेंसी नोट्स है, बैंक नोट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें जब भी आप भेजेंगे तो इनकी इंश्योरेंस जो है इनकी एक्चुअल वैल्यू के लिए की जाएगी। अगर ये सौ रुपये की आप भेजेंगे तो इनकी इंश्योरेंस भी सौ रुपये के लिए ही की जाएगी। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, insurance is compulsory for any V P article on which amount specified for recovery exceeds. किसी भी वीपी वस्तु के लिए बीमा जो अनिवार्य हो जाता है अगर उस पर वसूल की जाने वाली निर्दिष्ट राशि जो है कितने से अधिक होती है। तो वैल्यू पेबल में क्या होता है, आप कोई भी लेख भेजते हैं, प्राप्त करता है उसके लिए क्या करता है, भुगतान करता है। अब भुगतान करता है तो ऐसा क्या हो जाता है उसमें कि जो भी राशि होती है वो सेंडर को वापस आती है मनी ऑर्डर के माध्यम से। कितने से अधिक राशि होने पर उसका क्या करना पड़ेगा, आपको इंश्योरेंस करनी पड़ेगी। ऑप्शन आपके पास one thousand five hundred, six hundred, one thousand या फिर वन हंड्रेड रुपीज़। तो इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा ए। अगर पंद्रह सौ रुपये से अधिक के लिए कोई भी वीपी लेख भेजा जाता है तो आपको जो भी निर्दिष्ट राशि होगी उसके लिए इंश्योरेंस करानी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following postal articles must be compulsorily insured. निम्नलिखित में से कौन सा डाक लेख अनिवार्य रूप से बीमित होना चाहिए? कॉइन्स है, प्लेटिनम है, ज्वेलरी या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। किसी भी डाक लेख में अगर ये वाली चीज़ों में से आप कुछ भी भेजते हैं या इनका कॉम्बिनेशन भेजते हैं, मिक्स करके भी भेजते हैं, तब भी आपको इनकी इंश्योरेंस जो है करवानी पड़ेगी। तो सी आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, envelope with black border and transparent panel can be used for insured articles. बीमित लेखों के लिए काली सीमा और पारदर्शी पैनल वाले लिफाफों का प्रयोग किया जा सकता है, यस या फिर नो। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, नहीं किया जा सकता है। ब्लैक कलर वाले जिनके बॉर्डर रहेंगे, ठीक है, और साइड में ट्रांसपेरेंट पैनल वाले जो भी एनवल्प होते हैं उनका प्रयोग आप बीमित लेखों को भेजने के लिए नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके पास, prepayment of postage and registration fees is not compulsory in case of registered article. पंजीकृत वस्तुओं के मामले में डाक शुल्क और पंजीकरण शुल्क जो भी होगा उसका पूर्व भुगतान अनिवार्य नहीं है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू या फॉल्स? तो इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा बी, फॉल्स है, क्योंकि इनकी आपको प्री पेमेंट करनी पड़ती है। हमने लेटर्स के बारे में किया था, आप लेटर्स को प्री पेमेंट के साथ भी भेज सकते हैं, बिना प्री पेमेंट के भी भेज सकते हैं, पूर्व भुगतान करके भी और बिना पूर्व भुगतान के भी भेज सकते हैं। लेकिन अगर आपने उनकी रजिस्ट्रेशन करवानी है, उनका पंजीकरण करवाना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी पोस्टेज चार्जेस बनेंगे साथ में जो भी रजिस्ट्रेशन फीस बनेगी उसका पूर्व भुगतान आपको करना पड़ेगा। बी ऑप्शन जो है सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, who grants compensation in case of registered article. तो ऊपर भी हमने क्वेश्चन किया कि रजिस्टर्ड आर्टिकल जब भी कोई भेजा जाता है उसके लिए जब भी कंपनसेशन दी जाती है, as an act of grace दी जाती है, अनुग्रह के रूप में दी जाती है, तो अनुग्रह के रूप में ये जो कंपनसेशन रहेगी पंजीकृत लेखों के लिए कौन देता है? ऑप्शन है आपके पास head of circle, head of division, director general या फिर पोस्ट मास्टर जनरल। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा, हेड ऑफ सर्कल के द्वारा दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who among the following can restrict the number of registered articles in night post office and mobile post office. निम्नलिखित में से कौन नाइट पोस्ट ऑफिस और मोबाइल पोस्ट ऑफिस में पंजीकृत लेखों की संख्या को प्रतिबंधित कर सकता है? ठीक है, बुक किए जाने वाले लेखों की यहाँ पे आएगा कि बुक जो लेख किए जाते हैं उनकी संख्या वो रिस्ट्रिक्ट कर सकता है कि आप इससे ज़्यादा लेखों को बुक नहीं करवा सकते हैं। ऑप्शन है S P, S R M या पी एम जी या इनमें से कोई भी नहीं। तो किसके पास ये पावर रहती है? पोस्ट मास्टर जनरल के पास रहती है। तो ठीक है, तो पोस्ट मास्टर जनरल जो भी नाइट पोस्ट ऑफिस या मोबाइल पोस्ट ऑफिस होते हैं, जब वहां पे बहुत ज़्यादा रश होता है, बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, तो वो क्या कर सकता है? रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है, प्रतिबंध लगा सकता है। क्या प्रतिबंध लगा सकता है? कि किसी भी एक व्यक्ति के द्वारा मैक्सिमम कितने पंजीकृत लेख उस नाइट पोस्ट ऑफिस में या मोबाइल पोस्ट ऑफिस में बुक किए जाएंगे, इस चीज़ के बारे में रिस्ट्रिक्शन जो है पोस्ट मास्टर जनरल के द्वारा लगाई जा सकती है। इसी ऑप्शन यहाँ पे सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, if any article contain valuable contents then it will be registered after its insurance only. यदि किसी वस्तु में कोई भी मूल्यवान सामग्री है तो उसका पंजीकरण उसके बीमा करने के बाद ही किया जाएगा। ट्रू या फॉल्स? तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा ए, ट्रू है। तो कोई भी आप आर्टिकल भेज रहे हैं उसमें कोई भी क्या है, वैल्यूएबल कंटेंट है, कोई भी मूल्यवान संपत्ति है, तो इसमें क्या हो जाएगा, उसकी पहले आपको रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी, रजिस्ट्रेशन के बाद ही उसको आपको उसकी इंश्योरेंस करनी पड़ेगी। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा, ट्रू हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, application for compensation for registered article sent by और addressed to members and units of armed forces, सशस्त्र बलों के सदस्य और इकाइयों द्वारा भेजे गए या उनसे उनके द्वारा संबोधित पंजीकृत लेखों के मुआवजे के लिए जो आवेदन है कितने समय के भीतर किया जाना चाहिए? One year, three year, three months या फिर सिक्स मंथ्स। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा आपके पास, छः महीने का समय इसके लिए आपको दिया जाता है। ठीक है, तो कोई भी आर्म्ड फोर्सेस के सदस्यों ने या उनको आपने कोई भी लेख संबोधित किया है, पंजीकृत लेख है, तो उसके मुआवजे के लिए जो आवेदन दिया जाएगा वो कितने समय के भीतर दिया जाना चाहिए? छः महीनों के भीतर दिया जाना चाहिए। What is the limit up to which postal articles can be insured at branch post office? तो कई बार क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, किस डाकघर में लेखों का बीमा किया जा सकता है, in which post office the articles can be insured. तो वहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, आप ब्रांच ऑफिस में भी कर सकते हैं, सब ऑफिस और हेड ऑफिस में तो किए ही जा सकते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, twenty thousand, six hundred, forty thousand या फिर वन थाउजेंड। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के लिए आप किसी भी आर्टिकल को ब्रांच ऑफिस में इंश्योर कर सकते हैं। There is not any additional fees for special acknowledgement for a registered article. पंजीकृत लेख के लिए विशेष पावती के लिए जो होती है उसके लिए कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता है। ट्रू या फॉल्स? तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। चार्जेस जो एक्नॉलेजमेंट के लिए लिए जाते हैं, अभी मैंने ऊपर भी आपको इस चीज़ के बारे में बोला, ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट और इंश्योर्ड आर्टिकल, इन दो लेखों के अलावा हर एक लेख के लिए आपको जो भी एक्नॉलेजमेंट फीस होगी वो देनी पड़ेगी।
अगला क्वेश्चन आपके पास, sender of a registered article can obtain an attested copy of original receipt. एक पंजीकृत लेख का प्रेषक मूल रसीद की एक सत्यापित प्रति प्राप्त कर सकता है। हमने अभी ये पहले भी कर लिया इसी वीडियो में क्वेश्चन, तो कर सकता है। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, for insured article frank impression are also accepted as postage stamps. बीमित वस्तु के लिए फ्रैंक इंप्रेशन को भी डाक टिकट के रूप में स्वीकार किया जाएगा। आप कोई भी इंश्योर्ड आर्टिकल भेज रहे हैं उसके लिए जो भी पोस्टेज चार्जेस बनते हैं आप उनका भुगतान जो है फ्रैंकिंग मशीन के इंप्रेशन के जरिए, फ्रैंकिंग मशीन की छाप के जरिए भी कर सकते हैं। क्या ये ट्रू है या फॉल्स है? तो इसका सही आंसर भी क्या आएगा आपके पास, ये आ जाएगा ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, amount of compensation shall not exceed actual amount of loss और डैमेज। मुआवजे की राशि नुकसान या क्षति की वास्तविक राशि से अधिक नहीं होती है, करेक्ट या इनकरेक्ट? तो इसका सही आंसर भी क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा। जो अमाउंट ऑफ कंपनसेशन दिया जाएगा वो किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जो आपका वास्तविक नुकसान हुआ है उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ऑप्शन सी आ जाएगी। Acknowledgement for a registered parcel must be attached on address side of parcel. पंजीकृत पार्सल के लिए पावती पार्सल के पते की ओर संलग्न की जानी चाहिए, ट्रू या फॉल्स? तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। तो एक्नॉलेजमेंट फॉर रजिस्टर्ड पार्सल जो है not attached to it, देखिए पार्सल के साथ आपने उसको नहीं लगाना है, कहाँ पे लगाना है, handed over along with parcel, आप उसको पार्सल के साथ postoffice में आकर प्रस्तुत करेंगे, आप उसके साथ उसको अटैच नहीं करेंगे। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा। What is written on the receipt given to sender in which special acknowledgement fees is paid? प्रेषक को दी गई रसीद के ऊपर क्या लिखा जाता है जिसमें विशेष पावती शुल्क का भुगतान किया गया और आर डी लिखा जाएगा, बी डी लिखा जाएगा, ए डी लिखा जाएगा या फिर सी डी लिखा जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ए डी लिखा जाता है, एक्नॉलेजमेंट ड्यू जिसका मतलब होता है। तो जब भी कोई भी व्यक्ति postoffice में आकर रजिस्टर्ड आर्टिकल की बुकिंग करता है, रजिस्टर्ड आर्टिकल की बुक करने के साथ साथ वो एक्नॉलेजमेंट के लिए चार्जेस भी देता है, तो उस लेख के लिए जब प्रेषक को रसीद दी जाती है, एक रिसिप्ट दी जाती है, तो उस रिसिप्ट के ऊपर क्या लिखा रहता है, ए डी लिखा रहता है। सी ऑप्शन सही आ जाएगी। Which of the postal articles can be registered? डाक लेखों में से कौन सा पंजीकृत किया जा सकता है? Newspaper, blind literature, book and pattern packet या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा। इन सभी को आप पंजीकृत कर सकते हैं। For booking of registered articles in bulk apply to, थोक में पंजीकृत वस्तुओं की बुकिंग के लिए आवेदन जो है वो किसको किया जाना चाहिए? Local S P of post office, post master general, S P M या फिर सी पी एम जी। तो ये हमने पहले भी कर लिया कि कोई भी आपके बल्क में रजिस्टर्ड आर्टिकल्स को बुक करना चाहते हैं तो कम से कम एटलीस्ट एक दिन में दस आपके रजिस्टर्ड आर्टिकल्स होने चाहिए पोस्ट करने के लिए। और इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए जो आवेदन है वो किसको किया जाना चाहिए? तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, इसका सही आंसर आ जाएगा local S P of post office, डाकघर का जो भी स्थानीय सुपरिटेंडेंट या अधीक्षक रहेगा। थर्टी फर्स्ट की आपके पास ये ऑप्शन सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, special registration envelopes are used for, विशेष पंजीकरण वाले लिफाफों का प्रयोग जो है किसके लिए किया जाता है? अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स ओनली, केवल अपंजीकृत लेखों के लिए किया जाएगा। रजिस्टर्ड आर्टिकल्स ओनली, केवल पंजीकृत लेखों के लिए। बोथ ऑफ the above, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सी आंसर क्या जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, रजिस्टर्ड आर्टिकल्स ओनली, केवल पंजीकृत लेखों के लिए किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, application for compensation for V P article made within, V P लेख के लिए जो मुआवजे के लिए आवेदन है कितने समय के भीतर किया जाना चाहिए? One year, three years, three months या फिर सिक्स मंथ्स। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा, छः महीने के भीतर किया जाना चाहिए। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, amount of compensation for insured article may be withhold by, बीमित वस्तु के लिए मुआवजे की राशि जो है किसके द्वारा रोकी जा सकती है? ऑप्शंस आपके पास head of division, head of circle, P M G या फिर डायरेक्टर जनरल। तो किसके द्वारा रोकी जा सकती है? इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? तो जो आपका एक्ट ऑफ ग्रेस के रूप में ये कंपनसेशन प्रोवाइड करता है उसी के द्वारा इसको विदहोल्ड किया जा सकता है। तो कौन कर सकता है? Head of circle. Head of circle can withhold the payment for inquiry, वो पूछताछ करने के लिए और आगे इंक्वायरी करने के लिए उस रजिस्टर्ड आर्टिकल के बारे में जो कंपनसेशन होती है उसको रोक सकता है, विदहोल्ड कर सकता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, amount of compensation will be payable after date of intimation of loss given by sender for insured article, क्षतिपूर्ति की राशि बीमित वस्तु के लिए प्रेषक द्वारा दी गई हानि की सूचना की तिथि के कितने समय के बाद देय होगी? Two months, one month, six months या फिर फिफ्टीन डेज। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, एक महीने के बाद। बी ऑप्शन यहाँ पे सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, registered articles to और from army post office can be insured up to, army post office या उससे पंजीकृत वस्तुओं का जो बीमा है किस सीमा तक किया जा सकता है? Five hundred, six hundred, two hundred या फिर एट हंड्रेड रुपीज़। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ये आ जाएगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक किया जा सकता है। Registered article for which sender require acknowledgement of delivery then it bears the superscription, पंजीकृत लेख जिसके लिए प्रेषक को डिलीवरी की पावती की आवश्यकता होती है तो उस पर क्या सुपरस्क्रिप्शन रहती है? एडी लिखा होगा, एक्नॉलेजमेंट लिखा होगा, एक्नॉलेजमेंट ड्यू लिखा होगा या फिर ड्यू एक्नॉलेजमेंट लिखा होगा। तो इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा सी, एक्नॉलेजमेंट ड्यू उसके ऊपर लिखा रहता है, सी ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is not true about registration, निम्नलिखित में से कौन सा पंजीकरण के बारे में सत्य नहीं है? It makes the transmission of articles more secure, या लेखों का प्रसारण जो है अधिक सुरक्षित बनाता है। तो इसका सी आंसर आपके पास आगे देखते हैं ऑप्शन क्या है। Post office is responsible for the loss of registered article, डाकघर पंजीकृत वस्तुओं के नुकसान के लिए जिम्मेदार होता है। Post office is not responsible for the loss of registered article, पंजीकृत लेख के नुकसान के लिए डाकघर की कोई भी जिम्मेदारी नहीं रहती है। Post office is not responsible for any injury to contents of a registered article. डाकघर किसी भी लेख की सामग्री को किसी भी तरह की कोई इंजरी हो जाती है, कोई नुकसान हो जाता है, उस चीज़ के लिए भी जिम्मेदार नहीं रहता है। हमें क्या बताना है, पंजीकरण के बारे में कौन सा सत्य नहीं है। एक क्वेश्चन हमने पहले भी कर लिया जहाँ पे हमने क्या था कि post office is not responsible for loss of registered article. डाकघर पंजीकृत वस्तुओं के नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं होता है। तो कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी आपके पास, बी ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, what are the charges for registering a postal article. डाक वस्तु को पंजीकृत करने के लिए क्या शुल्क लिया जाता है? Five rupees, ten rupees, seventeen rupees या फिर ट्वेंटी टू रुपीज़। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, सी आ जाएगा सेवनटीन रुपीज़ जो है वो लिए जाते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, What are the acknowledgement charges for a registered article. एक पंजीकृत लेख के लिए पावती शुल्क जो है वो कितना है, तीन रुपये, दो रुपये, दस रुपये या फिर नो चार्जेस। तो कोई भी पंजीकृत लेख है उसके लिए आपको एक्नॉलेजमेंट फीस तो देनी पड़ती है, लेकिन कितने चार्जेस उसके बनते हैं, तो उसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा। तो किसी भी लेख के साथ आप एक्नॉलेजमेंट लगाएंगे तो उसके लिए चार्जेस जो है वो तीन रुपये ही लिए जाते हैं। एक आपके पास पी ओ डी नाम की चीज़ भी आती है, ठीक है। ये पी ओ डी जो होती है स्पीड पोस्ट के साथ लगाई जाती है, जिसे प्रूफ ऑफ डिलीवरी कहा जाता है, उसके चार्जेस जो होते हैं वो दस रुपये लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, receipt will be given to the person who presents an article for registration at the post office window during which of the following hours. उस व्यक्ति को एक रसीद दी जाएगी जो निम्नलिखित में से किन घंटों के दौरान डाकघर की खिड़की पर पंजीकरण के लिए एक लेख प्रस्तुत करता है। ऑप्शन है आपके पास, hours prescribed for posting of a registered article, पंजीकृत वस्तुओं की पोस्टिंग के लिए निर्धारित घंटे, during the entire working hours of the office, कार्यालय के पूरे कामकाज के घंटों के दौरान, not specified या फिर एनी टाइम। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा, the hours prescribed for posting of a registered article, पंजीकृत वस्तुओं की पोस्टिंग के लिए निर्धारित घंटों के दौरान सेंडर को क्या दिया जाता है, रजिस्टर्ड आर्टिकल बुक करने के ऊपर एक रसीद जो वो दी जाती है। अगला क्वेश्चन आपके पास, for which of the following articles the acknowledgement fees free. निम्नलिखित में से किस लेख के लिए पावती शुल्क जो है वो निःशुल्क है, यानी कि पावती के लिए शुल्क नहीं लिया जाता है। फॉर ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट्स, अंध सित्ते पैकेट के लिए, फॉर इंश्योर्ड आर्टिकल्स, बीमित वस्तुओं के लिए, बोथ ऑफ the above, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी सी आ जाएगा, बोथ ऑफ the above. ना ही ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के लिए लिया जाता है और ना ही इंश्योर्ड आर्टिकल के लिए जो भी आपकी पावती शुल्क हो गए वो लिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके पास है, sender of a registered article may obtain an attested copy of original receipt signed by addressee by making an application for it within six months from which of the following. एक पंजीकृत वस्तु का जो प्रेषक है निम्नलिखित में से किसके छः महीने के भीतर इसके लिए आवेदन करके प्राप्तकर्ता द्वारा हस्ताक्षरित मूल रसीद की प्रमाणित प्रति प्राप्त कर सकता है। पहले भी क्वेश्चन आया लेकिन वहाँ पे कुछ क्वेश्चन अलग था, कितने समय के भीतर आप उस चीज़ के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सी तारीख से छः महीने का समय आपको दिया जाएगा, तो वहाँ पे तो आंसर था आपका छः महीने, लेकिन यहाँ पे क्या जाएगा, from the date of booking, from the date of posting, from date on which addressee signed the original receipt, या फिर from the date of delivery. तो इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा सी। अब कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल भेजा जाता है उसके वितरण के समय प्राप्तकर्ता से एक रिसिप्ट के ऊपर हस्ताक्षर लिए जाएंगे। उस दिन जिस दिन प्राप्तकर्ता उस रसीद के ऊपर हस्ताक्षर करेगा उस दिन से छः महीने के भीतर आप उसकी अटेस्टेड कॉपी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका सी आंसर आ जाएगा सी। आगे चलते हैं, the head of circle may grant to sender as an act of grace the compensation up to a limit of for the loss of any registered inland letter packet और पार्सल। सर्कल प्रमुख किसी पंजीकृत अंतर्देशीय पत्र, पैकेट या पार्सल के नुकसान के लिए किस सीमा तक एक अनुग्रह के रूप में मुआवजा प्रेषक को दे सकते हैं? One hundred rupees, five hundred rupees, up to any limit या फिर नो कंपनसेशन। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आएगा, सौ रुपये तक की। ठीक है, ये हमने ऊपर भी क्वेश्चन कर लिया था। क्वेश्चन क्या था कि कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल है उसके लिए जो कंपनसेशन दी जाती है वो प्रेषक का लीगल लाइबिलिटी नहीं बनती है, ठीक है, उसका कानूनी कोई भी उत्तरदायित्व नहीं बनता है। As an act of grace ये दिया जाता है, अनुग्रह के रूप में दिया जाता है हेड ऑफ सर्कल के द्वारा। और किस सीमा तक ये कंपनसेशन या मुआवजा दिया जा सकता है, इसका सी आंसर आ जाएगा one hundred rupees. Important question है। आगे चलते हैं, in case of loss of contents और damage to registered articles the application for compensation should be made within the period of. सामग्री के नुकसान या पंजीकृत वस्तुओं को नुकसान के मामले में मुआवजे के लिए जो आवेदन है, ठीक है, जो भी आपका पंजीकृत लेख है उसकी सामग्री को कोई भी नुकसान हुए है, उसकी सामग्री में से कुछ गुम हुआ है, तो उसके लिए जो मुआवजे का आवेदन है वो किस अवधि के भीतर किया जाना चाहिए, six months, three months, one month या फिर वन ईयर। तो इसका सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, एक महीने के भीतर उस चीज़ के बारे में किया जाना चाहिए। तो लॉस ऑफ आर्टिकल के लिए अभी क्वेश्चन आया था कि application for compensation made in made within three months of the date of posting. तो कौन से के लिए, अगर आपका आर्टिकल जो है गुम हुआ है लॉस ऑफ आर्टिकल के मामले में, वहीं पे अगर आपके जो उसकी सामग्री है उसके नुकसान के मामले में या फिर उसकी सामग्री के गुम होने के मामले में, तो एक महीने के भीतर में डेट ऑफ डिलीवरी से, ठीक है, और ये आपके ये ध्यान रखना है हर एक क्वेश्चन के लिए कि आपकी कौन सी तारीख से ये गिना जाएगा, डेट ऑफ डिलीवरी से, डेट ऑफ पोस्टिंग से। तो पहले अगर आपने लेख आपका गुम हो गया है उसके लिए आपने आवेदन करना है कंपनसेशन के लिए, तो वो तीन महीने आप के भीतर करेंगे, लेकिन कौन से तीन महीने, from the date of posting. वहीं पे आपका जो आर्टिकल है उसके अंदर आपको लग रहा है जो सामग्री है वो गुम हो गई है, उसका नुकसान हुआ है, तो उसके लिए आपने डेट ऑफ डिलीवरी देखनी है, जिस तारीख को उसका वितरण हुआ है उस तारीख से एक महीने के भीतर आप उस चीज़ के बारे में आवेदन करेंगे। तो इस तरह से ये रहेगा, आपको ये बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखना है, डेट ऑफ पोस्टिंग से आएगा, डेट ऑफ डिलीवरी से आएगा या कोई और डेट से आएगा।
No compensation will be given for a registered article in which of the following cases. निम्नलिखित में से किस मामले में पंजीकृत लेखों के लिए कोई मुआवजा नहीं दिया जाएगा? For any fault or negligence of the sender, प्रेषक की किसी भी गलती या लापरवाही के लिए। If contents are liquid or perishable articles, यदि सामग्री तरल या खराब होने वाली वस्तुएं हैं। If articles are of an exceptionally fragile nature, यदि लेख असाधारण रूप से नाजुक प्रकृति के हैं, या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। अगर ये सारी चीज़ें आपने, अगर कोई भी प्रेषक है उसने कोई भी ऐसा सामान भेजा है उसकी गलती की वजह से कोई नुकसान हुआ है, postoffice की उस चीज़ के बारे में कोई भी जिम्मेदारी नहीं रहती और ना ही postoffice उस चीज़ के बारे में कोई कंपनसेशन देता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे आपने जो सामग्री उस रजिस्टर्ड आर्टिकल के अंदर भेजी है वो अगर लिक्विड थी, वो तरल पदार्थ थी या ऐसा आर्टिकल था जो ख़राब हो सकता है, तो उस चीज़ के लिए आपको कोई कंपनसेशन नहीं दिया जाएगा। फ्रेजाइल नेचर का था, वो कैसा नाजुक प्रकृति का था, वो टूट सकता था, लेकिन आपने उसको भेजा तो उस चीज़ के लिए आपको कोई कंपनसेशन नहीं दी जाएगी अगर कोई भी इस तरह से नुकसान आपका हो जाएगा। डी ऑप्शन सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is true about compensation, मुआवजे के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो फर्स्ट देखते हैं, no compensation if article contains anything for which insurance is obligatory and sent without insurance, कोई मुआवजा आपको नहीं दिया जाएगा अगर लेख में ऐसा कुछ भी पाया जाता है जिसके लिए इंश्योरेंस कंपलसरी थी, आपको इंश्योरेंस करवानी थी लेकिन आप उसको बिना इंश्योरेंस के भेज देते हैं। No compensation will be given on account of postage, registration और पैकिंग चार्जेस, डाक पंजीकरण या पैकिंग शुल्क के लिए कोई मुआवजा नहीं दिया जाएगा, ये भी बात सही है। आगे चलते हैं, period prescribed for application for compensation is one year for V P article, V P लेख के लिए मुआवजे के लिए जो आवेदन की निर्धारित अवधि है कितनी है, एक साल यहाँ पे दिया है, इसको एक बार यहाँ पे आप चेक कर लेना। और आगे चलते हैं, and six months in case of registered article addressed to or sent by members of units of armed forces, आपके सशस्त्र बलों की इकाइयों के सदस्यों द्वारा संबोधित या उनको भेजे गए पंजीकृत लेखों के मामले में मुआवजे के लिए आवेदन का जो समय है वो कितना है, छः महीने का है। ऑल ऑफ the above, तो इसका सही आंसर आपके पास आएगा डी। ये सभी कंपनसेशन के लिए करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके पास, what are the compensation charges in respect of international registered articles booked in post office in India in case of loss, total damage और टोटल थेफ्ट। नुकसान, कुल नुकसान, कुल चोरी के मामले में भारत में डाकघर में बुक किए गए अंतर्राष्ट्रीय पंजीकृत वस्तुओं के संबंध में मुआवजा शुल्क क्या हो जाएगा, one hundred S D R, three hundred S D R, thirty S D R या फिर फिफ्टी एस डी आर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, सी आ जाएगा। आपको thirty S D R compensation के रूप में, मुआवजे के रूप में दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके पास, for which of the following articles the registration is not compulsory, निम्नलिखित में से किस लेख के लिए पंजीकरण अनिवार्य नहीं है। Any parcel up to four K G, चार किलोग्राम तक का कोई भी parcel. Any parcel addressed to a place for which a custom declaration is required, किसी भी पार्सल को उस स्थान पर संबोधित करने पर जहां के लिए कस्टम्स डिक्लेरेशन चाहिए, आपको कस्टम घोषणा की आवश्यकता होती है। Any article bearing the word registered, पंजीकृत शब्द वाला कोई भी लेख। Any parcel found in letter box, letter box में मिला कोई भी पार्सल या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? हमें क्या बताना है रजिस्ट्रेशन के बारे में, ठीक है, किसके लिए रजिस्ट्रेशन जाओ कंपलसरी नहीं है। सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा, ठीक है। चार किलोग्राम से अधिक का पार्सल होगा तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, ना कि चार किलोग्राम से कम के पार्सल के लिए। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। Which of the following covers all the risks in course of transmission by post? निम्नलिखित में से कौन डाक द्वारा प्रसारण के दौरान सभी जोखिमों को कवर करता है? ठीक है, जितने भी रिस्क होते हैं, चाहे वो चोरी का है चाहे नुकसान का है, उन सभी को कवर करता है। रजिस्ट्रेशन है, इंश्योरेंस है, बोथ the above, इनमें से कोई भी नहीं। तो सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा। इंश्योरेंस कवर करती है जितने भी रिस्क होते हैं कोर्स ऑफ ट्रांसमिशन यानी कि प्रसारण के दौरान। In case of an insured article the pre payment of the following charges is compulsory. बीमित वस्तु के मामले में निम्नलिखित शुल्कों का पूर्व भुगतान अनिवार्य है। तो आपके कौन कौन से दिए हैं यहाँ पे? पोस्टेज चार्जेस है, रजिस्ट्रेशन फीस है, इंश्योरेंस फीस है या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। इन सभी चार्जेस की आपको क्या करनी पड़ेगी? प्री पेमेंट करनी पड़ेगी, पूर्व भुगतान आपको करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, what is insurance fees for an article up to two hundred rupees? दो सौ रुपये तक के लेख के लिए बीमा शुल्क क्या हो जाएगा? Seventeen rupees, ten rupees, six rupees या फिर ट्वेंटी टू रुपीज़। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, टेन रुपीज़ आपके लगेंगे। तो इंश्योरेंस फीस जो होती है up to two hundred rupees आपकी टेन रुपीज़ बनती है। उसके बाद प्रत्येक एडिशनल हंड्रेड ग्राम के लिए कितनी, हंड्रेड रुपीज़ के लिए कितनी बन जाएगी? छः रुपये बन जाएगी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, no compensation will be payable for insured articles in which of the following cases. निम्नलिखित में से किन मामलों में बीमित वस्तुओं के लिए कोई आवेदन नहीं दिया जाएगा? Where the mis delivery done due to incorrect or incomplete address by sender, जहां प्रेषक द्वारा गलत या अपूर्ण पते के कारण गलत वितरण हो जाता है। Where there has been fraud on part of sender or addressee, जहां प्रेषक या प्राप्तकर्ता की ओर से कोई भी धोखाधड़ी वाला मामला सामने आता है। In the case of loss of halves of currency notes, ठीक है, तो आपके मुद्रा नोट अगर भेजे गए, अगर नोट कम हो जाते हैं, कोई बोले कि नोट कम हो गया, तो उस चीज़ में भी कोई आपको मुआवजा नहीं दिया जाएगा। ऑल ऑफ the above, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। इन सभी कंडीशंस में आपको कोई भी मुआवजा जो है या कोई भी कंपनसेशन नहीं दी जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following postal articles sent as V P P. निम्नलिखित में से कौन सा डाक लेख वैल्यू पेबल पोस्ट के माध्यम से भेजा जा सकता है? तो रजिस्टर्ड पार्सल है आपके पास, रजिस्टर्ड लेटर है, रजिस्टर्ड बुक पैकेट है या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास डी आ जाएगा। इन सभी को आप वैल्यू पेबल पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, when amount due for V P article recovered from addressee money remitted to sender through. जब वीपी लेख के लिए प्राप्तकर्ता से राशि वसूल कर ली जाती है तो उसे प्रेषक को कैसे भेजा जाता है? ऑप्शन है आपके पास मनी ऑर्डर, आईपीओ, कैश या फिर पीओ। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? इसका सी आंसर आ जाएगा ए। कैसे भेजी जाती है? मनी ऑर्डर के माध्यम से। क्या होता है उस मनी ऑर्डर का नाम? वीपीएमओ होता है। आपके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में फिर से ही आएंगे क्वेश्चन। आगे चलते हैं, डिक्लेरेशन और bonafide order is must in case of V P P. Value payable post के मामले में घोषणा या बोनाफाइड आदेश होना चाहिए। आपके पास एक प्रमाणित आदेश होना चाहिए जिसके निष्पादन में आप उस वैल्यू पेबल आर्टिकल को भेज सकते हैं। ट्रू या फॉल्स, इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपका? सही आ जाएगा, सही बात है। आपके पास एक बोनाफाइड ऑर्डर होना चाहिए, ठीक है। कोई भी आप वैल्यू पेबल आर्टिकल भेजेंगे उसके निष्पादन के संबंध में आपके पास एक बोनाफाइड ऑर्डर यानी क्या होना चाहिए, प्रमाणित आदेश होना चाहिए जिसके निष्पादन में आप उसको भेज सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, post office retain article in post office after prescribed period of seven days. If addressee applied in a writing to post office for detention the further period not exceeding. अब कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल आता है, मान लीजिए उसका प्राप्तकर्ता नहीं मिलता है, घर पर नहीं मिलता है, तो पोस्ट ऑफिस में उस डाक वस्तु को सात दिनों तक रोक कर रखा जा सकता है। लेकिन मान लीजिए प्राप्तकर्ता क्या करता है, एक आवेदन करता है कि ये जो डाक वस्तु है इसको सात दिनों की इस निर्धारित अवधि के बाद भी रोक कर रखा जाए, तो उसको आगे कि, किस समय के लिए या किस अवधि के लिए रोक कर रखा जा सकता है? Eight days, three days, seven days या फिर फिफ्टीन डेज। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपका? सी आ जाएगा, आगे के और सात दिनों के लिए उनको रोक कर रखा जा सकता है। और ये सात दिन जो है पिछली अवधि की जो सात दिन होंगे उसके खत्म होने के यानी कि आठवें दिन से जो है वो गिने जाएंगे। तो यहाँ पे इसका सी आंसर आ जाएगा C. To deliver V P P with free of charge or to alter the sum of V P P who is authorized to do so. Value payable post को मुफ्त में देने के लिए या वी पी पी की राशि में परिवर्तन करने के लिए जो ऐसा करने के लिए अधिकृत है कौन हो जाएगा? मान लीजिए कोई भी वैल्यू पेबल आर्टिकल है, मैंने भेजा उसको दो हज़ार रुपये के लिए। अब दो हज़ार रुपये के लिए भेजा मैंने किसी के लिए, बाद में मुझे लगा कि नहीं, मुझे ये राशि जो है दो हज़ार की बजाय पंद्रह सौ करनी चाहिए थी, या ये जो लेख है मैं चाहता हूँ फ्री उसको दिया जाए प्राप्तकर्ता को, तो मैं ऐसा किसके पास आवेदन करूंगा कि जो ऐसा इसको कर सके? तो वी पी एम के पास, S P M, head sorting assistant या फिर पोस्ट मास्टर। तो किसके पास करूंगा मैं? पोस्ट मास्टर के पास करूंगा। तो सी आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे? डी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, V P article not accepted unless town of payment shown in the V P M O. Value payable जो भी आपके लेख होते हैं उनको तब तक स्वीकार नहीं किया जाता है जब तक कि वीपीएमओ में भुगतान का शहर ना दिखाया जाए। ट्रू या फॉल्स? तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ये आ जाएगा ट्रू है। जब तक आप वीपीएमओ में टोन ऑफ पेमेंट शो नहीं करेंगे तब तक उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा वीपी आर्टिकल के रूप में। अगला क्वेश्चन है आपके पास, For V P article who specify sum remitted to sender, V P लेख के लिए जो प्रेषक को प्रेषित राशि निर्दिष्ट करता है। अब यहाँ पे क्या होता है, वीपी आर्टिकल जो है प्रेषक के द्वारा भेजा जाता है, तो प्रेषक को क्या करना पड़ता है, प्रेषक को उसके द्वारा प्राप्तकर्ता के द्वारा जब उसका वितरण लिया जाएगा लेख का, तो उसके लिए वो क्या करेगा, भुगतान करेगा। जो भी पैसे दिए जाएंगे प्रेषक को वापस भेजे जाते हैं। कैसे भेजे जाते हैं, ऊपर किया हमने मनी ऑर्डर के माध्यम से भेजे जाएंगे। अब उस मनी ऑर्डर के माध्यम से प्रेषक को कितने पैसे प्राप्तकर्ता से लेकर भेजे जाने हैं, इस चीज़ को कौन निर्धारित करता है, एड्रेसी, सेंडर, postoffice या फिर सुपरिटेंडेंट। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, किसके द्वारा किया जाता है, यहाँ पे इसका सही आंसर आएगा बी, सेंडर के द्वारा। सेंडर खुद ही निर्दिष्ट करता है प्राप्तकर्ता से कितनी राशि वसूल करके मुझे वापस की जाएगी, मनी ऑर्डर के माध्यम से दी जाएगी। Complaints must be forwarded within months from the date of posting, तो इसको छोड़ दीजिए, ठीक है, आधा अधूरा ये क्वेश्चन है। आगे चलते हैं question number sixty three, for booking of V P articles in bulk at least ten uninsured V P articles must posted daily. Important question है। थोक में वीपी लेखों की बुकिंग के लिए प्रतिदिन कम से कम दस अवीमित लेख पोस्ट किए जाने चाहिए। करेक्ट या इनकरेक्ट, तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, करेक्ट आ जाएगा। रजिस्टर्ड आर्टिकल्स के लिए भी ये सेम ही कंडीशन रहती है। आगे चलते हैं, name the service for persons who wish to pay for articles sent to them at the time of receipt of articles. सेवा का नाम बताएं जिसमें प्राप्तकर्ता उसको भेजे गए लेखों की प्राप्ति के समय उसके लिए भुगतान करेगा। तो ऑप्शन है आपके पास registered article, B P article, C O D article या फिर पोस्ट रेस्टेंट। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा। वैल्यू पेबल आर्टिकल के माध्यम से वो अपने लेख जो है वो भेज सकता है। अब यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे जो भी प्राप्त करता है वो क्या चाहता है कि जब मैं लेख की प्राप्ति करूंगा उसी के समय मैं उसके लिए भुगतान करूंगा, तो उसके लिए क्या ऑप्शन रहती है, वैल्यू पेबल पोस्ट के माध्यम से उसको लेख जो है वो भेजा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following can not be sent as B P P, निम्नलिखित में से किसे वैल्यू पेबल पोस्ट में नहीं भेजा जा सकता है। कूपन्स हैं, टिकट्स हैं, सर्टिफिकेट्स ऑफ इंट्रोडक्शन या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, इन सभी को आप वीपीपी के रूप में नहीं भेज सकते हैं। तो यहाँ पे आगे फिर से इसके लिए क्वेश्चन आ जाएगा, क्या चीज़ें होती है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। V P P can not can not be post in which of the following post office. V P P को निम्नलिखित में से किन डाकघरों में पोस्ट नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शंस क्या है, पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वैल्यू पेबल जो आपके आर्टिकल्स होते हैं उनको सभी मनी ऑर्डर पोस्ट ऑफिस में आप पोस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे कौन से ऐसे डाकघर हैं जो मनी ऑर्डर पोस्ट ऑफिस होते हैं, नहीं होते हैं। तो जितने भी डाकघर होते हैं वो मनी ऑर्डर पोस्ट ऑफिस होते हैं, सिवाय उन डाकघरों को छोड़कर जिनके अपोजिट साइड में post office guide part three में क्या वर्ड रहता है, डी वर्ड रहता है, डी शब्द लिखा होता है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following sent as V P article, निम्नलिखित में से किसे वीपी लेख के रूप में भेजा जा सकता है? लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं, इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं, प्रोमिसरी नोट्स हैं या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपका सिक्सटी सेवन का डी आ जाएगा। इन सभी को भी आप वैल्यू पेबल आर्टिकल के रूप में भेज सकते हैं। अब देखो यहाँ पे वैल्यू पेबल आर्टिकल में आप उस आर्टिकल को भी भेज सकते हैं which have no intrinsic value, जिसका कोई आंतरिक मूल्य ना हो। तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, इनका कोई आंतरिक मूल्य तो है नहीं, लेकिन फिर भी आप इनको वैल्यू पेबल आर्टिकल के रूप में भेज सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, maximum amount for which V P article can be sent, अधिकतम राशि जिसके लिए किसी भी वीपी लेख को भेजा जा सकता है, five hundred rupees, fifty thousand, five thousand या फिर वन थाउजेंड रुपीज़। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, फाइव थाउजेंड रुपीज़ आ जाएगा। सी ऑप्शन जो है यहाँ पे आपकी सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, snowball system article can be sent in V P article. Snowball system के रूप में जो भी लेख माने जाते हैं उनको वीपी लेखों के रूप में भेजा जा सकता है। तो ऊपर भी अभी क्वेश्चन आया। तो यहाँ पे स्नोबॉल सिस्टम एक्चुअल में होता है कि ऐसे कूपन्स, टिकट्स, सर्टिफिकेट्स जिन्हें किसके लिए डिजाइन किया जाता है, किसके लिए तैयार किया जाता है, for the sale of goods, कोई भी सामान की बिक्री के लिए जिन्हें तैयार किया जाता है उनको क्या कहा जाता है, स्नोबॉल सिस्टम के रूप में उनको माना जाता है। और स्नोबॉल सिस्टम के रूप में माने जाने वाली किसी भी सामग्री को वैल्यू पेबल पोस्ट के माध्यम से नहीं भेजा जा सकता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, Result of inquiry regarding V P P communicated by letter, V P P के संबंध में जांच का परिणाम पत्र के माध्यम से भेजा जाता है, यस या फिर नो। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा, यस भेजा जाता है पत्र के माध्यम से। लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, an article may be sent by the value payable post even though it possesses no intrinsic value. एक डाक लेख को मूल्य दे डाक वस्तु के रूप में भेजा जा सकता है भले ही उसका कोई भी आंतरिक मूल्य ना हो। तो ये मैंने अभी भी आपको ऊपर बोला, ठीक है, इसका क्या आंसर हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ए ऑप्शन जो आपके पास ए आ जाएगी। तो ये थे आज की वीडियो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको बिल्कुल अच्छे से कर लेने हैं। क्लोज नंबर वन सिक्सटी टू से वन नाइंटी सेवन इंश्योरेंस यहाँ पे आ जाती है, रजिस्ट्रेशन और साथ में वीपी सिस्टम यहाँ पे आ जाता है। रेगुलर क्लासेस के लिए हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। बाकी अगर आपको यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन गलत लगे कमेंट सेक्शन में आप जरूर इस चीज़ के बारे में बताएं, कोई भी आपको डाउट हो तब भी आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।